I want to learn perspective match, perspective पे मैच कैसे कराता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे मैंने render मारा, अभी यहाँ पर देख सकते हो शेडोज भी आ रहे हैं एंड, uh, रिफ्लेक्शंस भी आ रहा है।
pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको 3D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।
तो आपकी इमेज की साइज जैसी है ना, फिर उसी इमेज पे ही आपको render निकालना पड़ेगा, उसी इमेज साइज पे आपको render भी निकालना पड़ेगा उसी इमेज साइज पे। नहीं तो क्या है कि आप, अ, का इमेज साइज छोटा है, फिर आप बोलोगे मैं इस पर एट के का रेजोल्यूशन का निकालूंगा, मगर आपका इमेज फिर आप एट के पे क्या है कि आपका बाकी सब ब्लर होने लगेगा, बाकी आपका 3d clear दिखेगा, बाकी तो ये आपका जो मेन जो आपने इमेज बैकग्राउंड में डाला ना वो एकदम पिक्सलेट होने लगेगा। बाकी आप एट के का निकालो, क्योंकि जाके आपका अगर ये वन के का है मेन जो बैकग्राउंड है, मगर आप render निकालो एट के का, मगर जो बैकग्राउंड तो आपका वन के का ही है ना, तो ये चीज़ होती है। तो इसलिए जो भी बैकग्राउंड आप सेलेक्ट कर रहे हो तो उसी इमेज साइज़ पे आपको render भी निकालना पड़ेगा, उसी इमेज साइज़ वन के के हिसाब से, तो वो भी आपको ध्यान देना है। तो ओके राइट, तो हम लोग इधर पे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आगे अपने प्रोग्राम पे। तो क्या कर सकते हैं, उस फाइल को हम लोग करेंगे क्या कि उसको हम लोग कैसे डालेंगे अपने व्यू पोर्ट के ऊपर सबसे पहले तो। तो उस इमेज को हम लोग को व्यू पोर्ट पे डालना है, तो हमें करना होगा, यहाँ पर होता है हमारे पास रेंडरिंग में होता है, इन्वायरमेंट में जाएंगे हम लोग, बैकग्राउंड होता है, बैकग्राउंड मैपिंग में यूज़ मैप, ओके क्लिक कर लेते हैं। तो बिट मैप पे मैं क्लिक करता हूँ, बिट मैप हमें चाहिए, जो बिट मैप अभी मैंने download किया हूँ उसको मैं ले लेता हूँ यहाँ पर, राइट ओके। अब बोले तो अभी तो कुछ हुआ नहीं, अब तो बैकग्राउंड मैंने सेलेक्ट किया अभी, राइट। तो अभी हमें जाना है, यहाँ पर होता है टूल में या व्यू में, हाँ व्यू में व्यू पोर्ट बैकग्राउंड, फिर आपको जाना होगा कॉन्फ़िगर व्यू पोर्ट बैकग्राउंड पे क्लिक कर लेते हैं। फिर इधर पे देखो ऑप्शंस आते हैं, आपको क्या चाहिए इसमें से, कस्टमाइज या अब तो हम लोग का ग्रेडियंट में है पहले से डिफॉल्ट, हम लोग को चाहिए इन्वायरमेंट बैकग्राउंड में जो हमने सेट किया है वही हमारा यहाँ पर आ जाना चाहिए। मगर हमें सेट कहाँ पर करना है, ऑल जितने हैं पूरे पूरे, अ, जितने भी हमारे व्यू पोर्ट्स है सब पे सेट होना चाहिए ना। हम लोग को सेट करना है कि अपने को ये व्यू पोर्ट पे सेट हो जाना चाहिए, व्यू पोर्ट पे, राइट, ताकि मैं व्यू पोर्ट पे अपना उसी जगह पे आराम से काम कर सकूँ, इसके पर्सपेक्टिव को मैच करा सकूँ। भाई फ़िलहाल तो लोड हो रहा है, हो गया लोड। अब बोलोगे तो ये तो लोड तो हुआ मगर मज़ा नहीं आ रहा है, ये अजीब सा लोड क्यों हुआ है इसमें। तो एक काम करते हैं, फिर हम लोग जाते हैं इसी को कर लेते हैं ड्रैग एंड हेयर, इंस्टेंस में लेते हैं। फिर इधर भी चेक करते हैं मेन जो इमेज है, देखो यहाँ पर अजीब सा आ गया है, इधर पे गलती से हमारा इधर पे सेट हो गया है, स्फेरिकल में हो गया है, इसको कर लेना है हमें स्क्रीन।
अब स्क्रीन कर लिया तो अभी आप देखोगे आपके स्क्रीन के हिसाब से इधर पे वो इमेज भी परफेक्टली सेट हो चुकी है, राइट। तो ये हो गया हमारे साथ, ये परफेक्ट काम हो गया है। अभी आप इसको जूम करोगे, कुछ भी करो तो इसके साथ इफेक्ट नहीं हो रहा है, ये ना ही आपका इमेज जूम होने वाला है, आपका इमेज के हिसाब से इधर पे सेट हो चुका है, आपके व्यू पोर्ट पे सेट हो गया है। अब इधर कुछ भी घुमाओ कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है आपके इसके साथ में, आपको घुमाना भी नहीं है, ठीक है। और अभी हम लोग को मैच करना है अपने पर्सपेक्टिव को, इसी टेबल के एंगल में मैच करना है, राइट। तो हम लोग के पास ऑप्शन होता है ये इधर पे हथौड़े वाला जो होता है ना, इधर पे आपको ये ऊपर की तरफ जो ये टैब ये होते हैं बटन्स, उधर पे आपको नीचे इधर लास्ट में जाना है, इसका नाम है यूटिलिटी, इधर पे क्लिक करना है। एंड, uh, जस्ट इसके नीचे होता है perspective match का ऑप्शन होता है, इस पर क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे तो इधर पे हम लोग को देख सकते हो यहाँ पर नीचे की तरफ ऑप्शंस आते हैं, आपको किस तरह का मैच कराना है, X and Y and Z, यानी कि आपको 3d में करना है या फिर एक्स वाई पे करना है मैच या फिर एक्स जेड। मैं तो तीनों पे बोलूँगा मैच कर लो तो बेस्ट रहेगा। इस पर क्लिक करते हैं, फिर हम लोग क्लिक करते हैं view vanish point line, click पे करते हैं, तभी आप देख सकते हो हम लोग को इधर पे पॉइंट्स लाइन्स मिल गई है। इसको हम लोग को अपने को, अ, इधर पे सेट करना होगा अपने इमेज के ऊपर। कैसे सेट कर सकते हैं, जैसे ये वाली जो लाइन है, ये आपकी लाइन क्या होती है, R G B, R G B, X Y Z, ये एक्स हो गया, जी जी यानी कि ग्रीन, वाई ये वाई हो गया, बी बी यानी कि ब्लू, ब्लू यानी कि जेड, ये जेड हो गया यानी कि ऊपर नीचे के लिए, ठीक है। तो ये हमारा है एक्स, यानी कि इस तरह से इधर पे एंगल पे रख देते हैं इसको। ये जो हमारा है ये नीचे की तरफ देख सकते हो, इधर पे ये जो नीचे की तरफ जो अपना ये इमेज का स्कर्टिंग गया है, या फिर इसको मैच करा लो, ये टेबल को मैच करा लेते हैं टेबल के हिसाब से। टेबल तो हमें दिख रहा है क्लियर, तो मैं यहाँ पर अल्ट एक्स प्रेस करता हूँ, मैं कंट्रोल एक्स प्रेस करता हूँ। कंट्रोल एक्स प्रेस करने से क्या होता है कि हमारा जो एक्स्ट्रा जो इधर टूल है वो गायब हो जाता है, ताकि हम लोग इधर पे आराम से काम कर सकें। तो अभी मैं इसको मैच कराता हूँ अपने टेबल के साथ में, कि टेबल को हम लोग को मिल रहा है इसका एक्स वाला भी पोर्शंस, ये दूसरे एंगल का यानी कि इस साइड से, तो इसको भी यहाँ से मैच करा लेते हैं प्रॉपरली टेबल के ऊपर। फाइन, ये हमारा एक्स हो गया, प्रॉपर मैच हो गया। अब हो गया ग्रीन यानी कि, अ, वाई, तो अपने वाई को ही मैच करा लेते हैं लाइक this. ये भी है दूसरा वाला, तो इसको भी हम लोग मैच करा लेते हैं। भाई रुक जा, हाँ, इसको इसके साथ लाइक this proper fit हो गया। अब बोले तो ये तो फिट हो गया राइट, मगर अभी हम लोग को चाहिए हाइट। हाइट मतलब अपने को चाहिए हॉरिजॉन्टल, यानी कि अपने को जेड चाहिए। तो जेड के लिए हम लोग ले सकते हैं, किसको रेफर करें हम लोग चाहिए तो इसको रेफर कर सकते हैं, इसको भी रेफर कर सकते हैं। ये जो है, ये जो इसका हम लोग को दिख रहा है ना वाई, I think so ऐसा एंगल हो सकता है।
ओके, और इस साइड से हम लोग किसको रेफर ले सकते हैं? हम्म, कोई चीज़ हमें सीधी से मिल जाए ना। ओके फाइन, नहीं तो फिर क्या मिल सकता है हमें? कुछ कुछ मुझे यहाँ पर तो दिख रहा है, मगर ज़्यादा इधर पर डिटेल नहीं मिल रही हमें। हम लोग इस लेग को हम लोग कर सकते हैं शायद से कुछ इसको रेफर कर सकते हैं इस लेग के हिसाब से। मैं इसको मैच करा लेता हूँ, फाइन। तो यहाँ पर हमारा ऑलमोस्ट मैच हो चुका है, एंगल में टेबल के हिसाब से मैच हो चुका है, हमारा पर्सपेक्टिव मैच हो चुका है, ठीक है। अभी मुझे जूम भी करूँगा तो मैं इसके अकॉर्डिंग भी जूम कर सकता हूँ, इसे आगे पीछे मैच करा सकता हूँ। तो अभी यहाँ पर देख सकते हो राइट, ओके। तो अभी मैं यहाँ पर कुछ क्रिएट करूँगा, जैसे कि मैं इधर पे कोई टी पॉट डालता हूँ तो इसी एंगल पे हमारा मैच हो जाएगा। कंट्रोल एक्स, फिर से वापस आ गए हम लोग, और फिर आते हैं हम लोग यहाँ पर से क्लिक किया इस पर, तो यहाँ पर आते हैं। फिर मैं यहाँ पर लेता हूँ टी पॉट, चेक करते हैं कि टी पॉट हमारा प्रॉपरली मैच पे आया है कि नहीं। ऐसे तो लग तो रहा है कि मैच है। ऐसा क्या है पिक एंकर पॉइंट, ये क्या चीज़ है? ओके दैट्स राइट ना, इसको कुछ नहीं करना हमें। Zoom and zoom out, rotate, अच्छा ओके फाइन, ठीक है। यानी इससे हम लोग थोड़ा सा अपने कैमरा को एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। एडजस्ट करने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छे से यूज़ कर पाओगे। अपना स्क्रॉल को यूज़ करने के बजाय आप इसके ज़रिए आप एंगल को मैच करा लो, किधर पे आपको ऊपर रखना है कि अपने टेबल के नीचे रखना है इसको, तो उसके हिसाब से देखो मैं ग्रिड की लाइन को भी प्रॉपरली मैच करा रहा हूँ। ग्रिड की लाइन्स हाँ प्रॉपर है इस टेबल के साथ में, तो ये फाइन। जूम रखना है कि छोटा रखना है ऑब्जेक्ट कि बड़ा रखना है, ये भी मैं यहाँ पर डिसाइड कर सकता हूँ अपने ऑब्जेक्ट को। मेरा ऑब्जेक्ट छोटा है बड़ा होगा, दूर होगा फिर नज़दीक होगा, ये ऐसा ठीक है तो फिर ठीक है। बाकी छोटा बड़ा तो हम लोग यहाँ से भी हम लोग मॉडिफायर में कर सकते हैं। फिर हम लोग वापस चलते हैं अपने modeling के ऊपर। तो अभी ये सेलेक्ट हो गया है ऑब्जेक्ट, तो मैं इसको मूव कर सकता हूँ, यहाँ पे छोटा बड़ा स्केल कर सकता हूँ जैसा मेरे को चाहिए, राइट। अभी ये तो हो गया प्रॉपरली मैच। मैं ग्रिड को गायब करता हूँ, अभी लगेगा कि टेबल के ऊपर रखा हुआ है टी पॉट, राइट।
अभी यहाँ पर देख सकते हो ऑब्जेक्ट भी आ गया यहाँ पर, राइट। तो अभी यहाँ पर मैच तो हो गया प्रॉपरली, और कुछ करना है। अभी यहाँ पर देख सकते हो कि ये तो हम लोग मैच तो करा दिया, अभी हम लोग को इधर पे कुछ शेडोस अगर चाहिए इसके ऊपर, रिफ्लेक्शन नीचे की तरफ गिरना चाहिए इसके ऊपर, ऐसा कुछ करना है क्या? ऐसा कुछ करना है तो फिर हम लोग को लाइटिंग का भी उसके अंदर कंडीशन देना पड़ेगा, यानी कि इधर से लाइट आ रही है तो लाइटिंग भी उधर पे बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो बनाओगे तब जाके। अभी क्या हो रहा है कि ये टेबल तो बन गया है प्रॉपर, ऑब्जेक्ट्स भी आ गए हैं प्रॉपर, मगर क्या हो रहा है कि वो फील नहीं आ रहा, उसके साथ मर्ज नहीं हो रहा है ये ऑब्जेक्ट, ये अलग से ही लग रहा है जैसे फोटोशॉप किया हुआ है, राइट। तो ऐसा चाहिए कि वो ऑब्जेक्ट रहे भी, और हम लोग क्या कर सकते हैं उसके लिए, एक मैंने नीचे की तरफ एक प्लेन एक सरफेस बना दिया यहाँ पर, एक वन सरफेस क्रिएट कर दिया हूँ, उसी सरफेस पे हम लोग काम करेंगे। तो सरफेस को मैं चाहूँ तो ज़्यादा बड़ा ना बना के जितना मेरे को इम्पोर्टेंट है उतना ही बड़ा सरफेस बनाऊँगा। ओके फाइन, चलेगा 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 चलेगा। इतना बड़ा सरफेस नहीं भाई, और भी सरफेस लंबा होना चाहिए, तो लंबा कर लेते हैं। हाँ लंबा चाहिए, लंबा लंबा जैसा टेबल है, ठीक है। सरफेस मैंने क्रिएट कर लिया है। फिर एक मटेरियल्स होता है जिसका नाम है, मैं बताना चाहूँगा उस मटेरियल का नाम जैसे है, vray में जाते हैं हम लोग तो उधर पे आपको दिखेगा vray मटेरियल रैपर। ये कोई रैपर नहीं है, रैपर है कि रैप करने के लिए। अभी जैसे कि मैं क्लिक करता हूँ, ओल्ड मटेरियल जो भी पुराना मटेरियल है उसको पिक करना है, यस राइट ले ले भाई जो भी चाहिए तुझे, और मैं इस पर करता हूँ असाइन। अब बोलो तो ये ये मटेरियल कौन सा आया अभी, जो हमने पहले से डिफ़ॉल्ट था वही मटेरियल अप्लाई हुआ है, और इसको नॉर्मली समझो कि है मटेरियल जो भी है, ठीक है। तो हम लोग इसको भी चाहिए तो मटेरियल दे सकते हैं, कोई मटेरियल देना चाहते हैं तो इसके अंदर हम लोग को रिफ्लेक्शंस अप्लाई करने हैं, तो इसको भी हम लोग को एक रिफ्लेक्टिव ऑब्जेक्ट बना के, अगर ये आपका मटेरियल रिफ्लेक्टिव है ज़्यादा, यानी कि ग्लॉसी मटेरियल है अगर जिस टेबल के ऊपर कर रहे हो तो थोड़ा सा रिफ्लेक्शन आना चाहिए, तो रिफ्लेक्टिव थोड़ा इस मटेरियल को भी आप बना लो पहले। तो इस मटेरियल को मैं हल्का सा रिफ्लेक्टिव बना देता हूँ, यहाँ से हल्का सा रिफ्लेक्टिव, थोड़ा सा ग्लॉसी, हल्का फुल्का बना दिया। फिर मैं फिर से जाता हूँ बैक, जो मैंने vray मटेरियल रैपर लिया था, राइट, ये हो चुका है। फिर इधर पे जैसे ही आप देखते हो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है मैट सरफेस, यस चाहिए मुझे matte surface, matte surface okay चाहिए, मैट सरफेस हो गया, क्लिक हो गया। फिर इधर पे आपको आपको मैट सरफेस के साथ साथ मैट रिफ्लेक्शन है, रिफ्लेक्शन चाहिए आपको, यानी कि आपको जो आपने जो सरफेस दिया है इसके ऑब्जेक्ट का कुछ रिफ्लेक्शंस वगैरह है वो भी आपको चाहिए अलग से। बोले हाँ मुझे चाहिए, राइट। क्या आपको इसका शेडोज़ भी चाहिए, यानी कि शेडो जो आपका इस ऑब्जेक्ट के ऊपर जो भी शेडोज़ गिरेंगे तो वो शेडोज़ भी आने चाहिए आपको मैट, यस आने चाहिए, ओके राइट।
फिर ये हो गया हमारे साथ, इतना सेटिंग कर लिए, बाकी सब हम लोग बाद में देखते हैं। फिर अभी हम लोग क्या करेंगे, एक छोटा मोटा सा render मार के देखते हैं कि क्या कुछ फ़र्क हो रहा है इधर पे, कि एक बार चेक करते हैं। तो चेक करने के लिए हम लोग को सबसे पहले एक लाइटिंग होनी चाहिए, लाइटिंग इंफॉर्मेशन डालनी पड़ेगी यहाँ पर, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा कि क्या हुआ इसके साथ। तो एक लाइट डाल लेते हैं, क्रिएट वन लाइट, लाइट ले लिए, लाइट का एंगल रखते हैं इसी साइड से जिस सबसे विंडो है, विंडो की लाइटिंग आ रही है यहाँ से, उसी साइड से हम लोग विंडो की लाइटिंग के थ्रू ही लेंगे यहाँ से प्रॉपर वे में, जिस एंगल पे हमारी विंडो है उसी एंगल पे हम लोग इस प्लेन को भी रख दिया मैंने, राइट। तो अभी मैं क्या करूँगा, render मार के देखते हैं, बाकी सब छोड़ो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे मैंने render मारा, अभी यहाँ पर देख सकते हो शेडोज़ भी आ रहे हैं एंड रिफ्लेक्शंस भी आ रहा है, इसका लाइट भी आ रहा है। मैं तो बोलूँ इधर पे वाइट वाला एरिया कुछ ज़्यादा ही आ रहा है, ये नहीं आना चाहिए, जो इधर पे आ रही है चीज़ें वो नहीं चाहिए हमें, ठीक है। तो ये क्यों आ रहा है पता है, ये आपका जो लाइट ना विजिबल है, ये इस लाइट को मैं हम लोग बंद कर देते हैं, जो हमने प्लेन लाइट दिया है ना, प्लेन लाइट की सेटिंग को चेंज करते हैं। प्लेन लाइट की सेटिंग को हम लोग जो इसमें हमारा विजिबल दिखा रहा है तो इसको मैं चेंज कर देता हूँ, इनविजिबल कर दिया यहाँ से, रिफ्लेक्शन इनविजिबल कर दिया मैंने यहाँ से, एंड डबल शेडेड नहीं चाहिए, स्पेकुलर विजिबल चाहिए क्या नहीं चाहिए हमें, स्पेकुलर को स्पेकुलर निकाल दिया मैंने, स्पेकुलर नहीं चाहिए हमें। render मारते हैं फिर से, अब देखो क्या फर्स्ट क्लास आ रहा है, जैसे लगा मैंने वहाँ पर टीपोर्ट को रखा हूँ, ऐसा फील हो रहा है वहाँ पर, जैसे <laughs> उधर पे मैंने इसको भी मैंने वहीं पे बनाया हूँ, शेडोज़ भी वैसे गिर रहे हैं टेबल के ऊपर, परफेक्टली वैसे ही गिर रहा है, और लाइटिंग भी कंडीशन भी प्रॉपर वैसे ही आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से काम कर सकते हो। थोड़ा सा मैं इसको कलर करेक्शन कर लेता हूँ हल्का फुल्का, लाइक ओ वाह रुकना, और कर्व्स ले लेते हैं हल्का फुल्का, फाइन, अब फाइन फाइन फाइन, अब सही हुआ, देख सकते हो क्या सही आया व्यू। अभी मैं छोटा व्यू render निकाला हूँ, अगर आपको बड़ा व्यू render निकालना है तो बड़ा व्यू भी render निकाल सकते हैं, मगर साइज वाइज, ठीक है। तो साइज़ प्रॉपर रखना है एंड uh, बड़ा व्यू यानी कि आप 1000 के ऊपर मत निकालना, क्योंकि इमेज की साइज़ छोटी है इसलिए मैं 1000 के ऊपर नहीं निकालूंगा। अगर आपकी साइज़ बड़ी है, एट के की है, चार हज़ार की है, तो आप उतने साइज़ पे आप निकालिए, तो परफेक्ट आ रहा है, राइट। तो इस तरीके से आप सेटिंग कर सकते हो। और मैं थोड़ा बहुत आपको एक दिखा दूँ वो मटेरियल के बारे में। ये जो मटेरियल हम लोगों ने बनाया था, अब इसके अंदर देखो मैंने ये सब जो मार्क किया हो ना, उसके वजह से ये जो इफेक्ट आ रहा है इसके ऊपर वही आ रहा है। अगर मैंने नहीं किया होता तो नहीं होता। मैं इसको लाइव करके दिखाता हूँ आपको, लाइव चल रहा है, लाइव render चालू है। अगर मैंने इसको मैट सरफेस को मैंने कर दिया अनमार्क, तो आप देखोगे जो इसका सरफेस था वो अभी शो हो रहा है। अगर मैंने इसको फिर से ऑन कर दिया तो हमारा जो सरफेस है वो मैट हो गया, यानी कि वो गायब हो गया, राइट। एंड, uh, वो अलग से हमको एक दे रहा है सरफेस का लुक। जैसे अगर मैं शेडो को मार्क करके रखा तो तब हमें शेडो दिख रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको अल्फ़ा पे मार्क कर देता हूँ एंड इस पर दोनों पे मार्क करता हूँ एंड फिर मैं यहाँ पर क्लिक करके देखता हूँ कि क्या होता है हमारे साथ। नॉप अल्फ़ा कंट्रीब्यूशन को मैं माइनस वन कर देता हूँ, render मारता हूँ फिर। ओके, अभी अल्फ़ा आ रहा है, अभी अल्फ़ा नहीं आ रहा था, अभी अल्फ़ा आ रहा है। जब मैंने इसको माइनस वन किया तो इधर पे मेरे को अल्फ़ाज भी मिल गए, रिफ्लेक्शंस के भी मिल गए और साथ में इसके शेडोज़ के भी अल्फ़ा मिल गए। तो उससे क्या होगा, हम लोग फोटोशॉप में भी लेके जाके उसको अलग से मैं काट के डाल के रख सकता हूँ। तो ये मैंने थोड़ा एडवांस टाइप का बता दिया, <laughs> समझ जाओ तो अच्छी बात है। तो वही सारी चीज़ें, तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, इससे इस तरह के काम आप कर सकते हो अगर आपको करना है तो, ठीक है। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको 3D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।